हेलो दोस्तों, जैसा आप सभी की डिमांड थी कि सर कंप्यूटर की ऑनलाइन क्लासेस कब से आ रही हैं, सभी one day exams के नोटिफिकेशन आ गए। हमारे पास पटवारी का नोटिफिकेशन आ गया है, SSC का नोटिफिकेशन आ गया है, ग्रुप टू की वैकेंसी आ गई है। बहुत सारे लोगों का मैसेज आ रहा था, कॉल आ रहा था कि सर ऑनलाइन क्लासेस जो है कंप्यूटर की कब से स्टार्ट होगी। तो चलिए आज से हम कंप्यूटर की ऑनलाइन क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हमारा जो सिलेबस होने वाला है वो ये रहेगा जो सभी one day exam को कवर करेगा। तो ये रहा आपके स्क्रीन पे सिलेबस, जिसमें हम देखने वाले हैं बेसिक कंप्यूटर के प्रकार। सबसे बेसिक आज हम कोशिश करेंगे कि ये टॉपिक कवर कर ले पूरा, कंप्यूटर का उद्भव, विशेषताएं और पीढ़ी, कंप्यूटर के घटक, इनपुट आउटपुट, मेमोरी एवं storage device, computer network, internet email, social media, software, operating system, Windows, Microsoft Office, computer भाषा, भाषा अनुवादक सॉफ्टवेयर, इसके बारे में देखेंगे, फिर ई गवर्नेंस के बारे में देखेंगे। तो इतने सारे टॉपिक जो है हम कंप्यूटर के देखने वाले हैं, एक एक करके काफ़ी डिटेल और काफ़ी रोचक वीडियो ये हमारा होने वाला है, जहां पे न केवल हम यहाँ पे पढ़ेंगे, पीपीटी के माध्यम से चीज़ों को देखेंगे, हम वीडियोस के माध्यम से, एनिमेशन के माध्यम से भी वो टॉपिक जो सामान्य बच्चों को लगता है कि काफ़ी कठिन है, तकनीकी शब्दावली समझना उनके लिए मुश्किल है, उन टॉपिक को हम एनिमेशन के माध्यम से आपको समझाएंगे, जैसे कि हम अक्सर क्लास के वीडियोस में करते आ रहे हैं। तो चलिए आज अपना पहला टॉपिक प्रारंभ करते हैं और ये है कंप्यूटर के प्रकार। ये कंप्यूटर के प्रकार में हम अभी इससे पहले का टॉपिक चलते हैं, बेसिक कंप्यूटर। आज जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है बेसिक कंप्यूटर। हम यहाँ से स्टार्ट कर प्रारंभ कर रहे हैं, क्लियर। चलिए देखिए, तो सबसे पहले हम जानते हैं कंप्यूटर है क्या। तो कंप्यूटर से पहले हम एक चीज देख लेते हैं कि कंप्यूटर जो बना है वो कंप्यूट शब्द से बना है। कंप्यूट शब्द से बना है। कंप्यूट का अर्थ होता है, कंप्यूट जो है एक लैटिन भाषा का शब्द है। ये क्वेश्चन भी बहुत आया, तो पहला क्वेश्चन यही से बनेगा आपका वन मार्कस कि कौन सी भाषा का शब्द है, लैटिन भाषा का। कुछ किताब में ग्रीक भाषा दिया हुआ है तो उसको अवॉइड करना है, उसको जो है आप मान के नहीं चलेंगे। कुछ किताब में, कुछ वेबसाइटों पे ग्रीक भाषा आपको देखने को मिलेगा। तो कंप्यूटर लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है गणना करना। मतलब कोई भी ऐसी मशीन जो किसी भी तरह की गणना करने में सक्षम है उसको हम कंप्यूटर बोलेंगे, ठीक। ये इसके नामकरण से आया, इसके नाम में जो इसका अर्थ छुपा हुआ है उससे आया है। लेकिन हम बात करें कि वास्तविक अर्थों में अभी के मतलब समय में कंप्यूटर की क्या अर्थ है, तो कंप्यूटर एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो निर्देशों को ग्रहण करता है, इनपुट के रूप में ग्रहण करता है, उसका विश्लेषण करता है एवं आवश्यक परिणामों को आउटपुट के रूप में प्रदर्शित करता है, ठीक।
ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने एक कंप्यूटर की परिभाषा दिया है, हमारे लिए ये परिभाषा काम का नहीं है। यहाँ से क्या काम का जो हमारा दो क्वेश्चन निकला है, किस शब्द से बना है, कंप्यूट से बना है, कौन सी भाषा का शब्द है, लैटिन भाषा का शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है गणना करना, टू कैलकुलेट। देखो ये जो हमारा वीडियो है ये हिंदी में, हम इंग्लिश के अलग वीडियोस लाएंगे। सारे हमारे subject science and tech PSC के लिए, one day exam के लिए कंप्यूटर और साइंस और मैथमेटिक्स, ये सारे टॉपिक हिंदी और इंग्लिश में अलग-अलग देखने को मिलेंगे। तो परिभाषा एक बार देख लेते हैं। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने बोला है कि भैया कंप्यूटर एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कैसा मशीन? स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन जो अनेक प्रकार के तर्कपूर्ण गणनाओं के लिए प्रयोग में लाया जाता है। ठीक, चलिए अब आगे देखते हैं कि कंप्यूटर क्या है। देखो अभी हमने डिस्कस कर लिया कि कंप्यूटर लैटिन भाषा का शब्द कंप्यूट से बना है, जिसका मतलब है गणना करना। तीन क्वेश्चन यहाँ से one day exam में निकलेंगे। इसका आविष्कार गणना करने के लिए किया था, इसलिए इसको हम गणक बोलते हैं और बाद में जो है इसका नाम सुधार के हम क्या कर दिए, संगणक कर दिए। ठीक, कंप्यूटर की कुछ किताब में आपको फुल फॉर्म भी देखने को मिलेंगे। ऐसे फुल फॉर्म जो है ये जबरदस्ती का बनाया गया है, शुरू में ये फुल फॉर्म था नहीं, तो इसका फुल फॉर्म भी आप ध्यान रखेंगे, computer, C O M P U T E R. तो कंप्यूटर में हर एक सर जो यहाँ पे अक्षर है, वर्ण है, उनका अपना अपना मतलब है। तो कंप्यूटर का फुल फॉर्म है commonly operated machine particularly used in technology, education and research. यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेक्नोलॉजी हो जाएगा, N O L O G Y, technology. यहाँ पे क्या हो जाएगा, एजुकेशन एंड रिसर्च। ठीक, तो ये हमारा कंप्यूटर का फुल फॉर्म है, commonly operated machine particularly used in technology, education and research. तो यहाँ से चार क्वेश्चन इस पेज से आपको देखने को मिले। हम इस टॉपिक के आखिरी में हर जो भी वीडियो हमारा होगा उसमें हम क्वेश्चन भी डिस्कस करते चले जाएंगे और कंप्यूटर का ढाई हजार क्वेश्चन, दो हजार पाँच सौ क्वेश्चन हम अलग से भी एक वीडियो तैयार करेंगे जिसमें आपको एकीकृत रूप में मिल जाएगा। तो आगे देखते हैं कि कंप्यूटर सिस्टम का घटक कौन-कौन है, मतलब कंप्यूटर किससे मिलकर के बना होता है, कंपोनेंट कौन-कौन से हैं कंप्यूटर सिस्टम के। तो कंप्यूटर सिस्टम के जो कंपोनेंट हैं वो तीन भागों में उसको हम बांट सकते हैं। पहला है हार्डवेयर, दूसरा है सॉफ्टवेयर और तीसरा है डाटा। डाटा महत्वपूर्ण है, डाटा से कुछ क्वेश्चन बनेगा, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से एक ही क्वेश्चन बन सकते हैं। अभी फिलहाल हार्डवेयर हम एक यूनिट देखने वाले हैं, सॉफ्टवेयर भी एक यूनिट पूरी इकाई हम देखने वाले हैं, उसमें काफी डिटेल हम चलेंगे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पे। अभी फिलहाल हम चलते हैं थोड़ा थोड़ा जो है परिचय जान लेते हैं। तो कंप्यूटर हार्डवेयर जो है अगला हमारा हेडिंग है।
कंप्यूटर हार्डवेयर कंप्यूटर का भौतिक भाग है। भौतिक भाग मतलब जिसको आप छू करके देख करके महसूस कर सकते हो, उसको हम बोलते हैं कंप्यूटर का भौतिक भाग। कंप्यूटर के जो डब्बे हैं ना पूरे, जो आप देख पाते हैं कि कीबोर्ड, माउस, ये कंप्यूटर सिस्टम वाला जो डब्बा है, ये जो मॉनिटर स्क्रीन है, ये जो हमारा पेन है, ये जो हमारा पेन टैब है जिस पे हम लिख रहे हैं, ये सब जो है क्या है, कंप्यूटर हार्डवेयर का भाग है। इसको हम छू करके महसूस कर पा रहे हैं। ये किससे बना है? यह जो हमारा है अर्धचालक युक्ति, प्लास्टिक या धातु से मिलकर के बना होता है। यहाँ से एक क्वेश्चन बस बन के आएगा कि कंप्यूटर हार्डवेयर को कंप्यूटर का शरीर कहा जाता है। ठीक है, computer hardware is also known as body of the computer. तो ये सब उदाहरण हो गए हार्डवेयर के। ये आप जो डायग्राम में कुछ हार्डवेयर देखेंगे कि कौन-कौन से कंप्यूटर हार्डवेयर आपको दिख रहे हैं। यहाँ जो हार्डवेयर दिख रहा है इसको जरा गौर करिए, ये वाला जो हार्डवेयर है इसको हम बोलते हैं मदरबोर्ड। ठीक है, ये जो हार्डवेयर है इसको बोलते हैं हम hard disk drive, computer system के अंदर लगा होता है। ये वाला जो है इसको बोलते हैं कंप्यूटर सिस्टम, और सामान्य बोलचाल में इसको हम बोलते हैं सीपीयू। ठीक है, ये हमारा जो है इसको हम बोलते हैं मॉनिटर, ये जो है इसको हम बोलते हैं मॉनिटर। ठीक, ये हमारा पेन ड्राइव है। ये जो दिख रहा है ना भैया, इसको बोलते हैं ग्राफिक कार्ड। आजकल कंप्यूटरों में इस्तेमाल हो रहा है, लैपटॉप में इतने छोटे-छोटे आकार के ग्राफिक कार्ड आते हैं। ये जो हमारा कोड दिख रहा है इंटेल, ये है प्रोसेसर, एक उपकरण जो कंप्यूटर में लगा होता है। ये कीबोर्ड आप पहचानते हैं, माउस आप पहचानते हैं। ये जो है ये है रैम। आपको यदि ये सारे उपकरणों को वास्तविक रूप से देखना है कंप्यूटर में कहाँ लगा होता है, कैसे लगा होता है, तो ये जो है हम अपने कंप्यूटर, मेरा जो कंप्यूटर है उसमें मैंने एक वीडियो बना करके दिखाया कहाँ क्या लगा हुआ है, एनिमेशन के साथ बताया है कि ये सब वास्तव में क्या काम करते हैं। आप जो है चैनल पे जाइएगा और वहां पे सर्च कीजिएगा या वहां पे आप देखेंगे हार्डवेयर की सैर, तो एक ऐसा आपको वीडियो मिल जाएगा जहां पे आके आप एनिमेशन में देख लेना, जिसमें हम पढ़ा नहीं रहे हैं, केवल ये बता रहे हैं कंप्यूटर हार्डवेयर है क्या, कैसा दिखता है, कैसा होता है, कौन सा कार्य करता है। तो चलिए अगला जो शब्दावली है हमारा वो है सॉफ्टवेयर। तो भैया जो शरीर था वो कौन था? कंप्यूटर का जो है हार्डवेयर। तो अब शरीर के पास आत्मा होना चाहिए, दिमाग होना चाहिए। कंप्यूटर को बताएगा कौन कि भैया जी तुमको क्या काम करना है, कैसे काम करना है। तो ये सारे काम जो बताता है कंप्यूटर को, भैया तुमको फलाना ठिकाना कांड करना है, वो है हमारा सॉफ्टवेयर। प्रोग्राम के द्वारा हम उसको तैयार करते हैं। प्रत्येक सॉफ्टवेयर एक विशेष निर्देशों का ही पालन करता है, मतलब किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए प्रोग्रामों का समूह, उसको हम बोलते हैं सॉफ्टवेयर। जैसे हमारा व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप में हम क्या कर पा रहे हैं, मैसेजिंग कर पा रहे हैं, ऑडियो कॉल वीडियो कॉल कर लेते हैं, लेकिन व्हाट्सएप में हम फोटो एडिट तो नहीं करेंगे। तो एक विशेष कार्य के लिए व्हाट्सएप बना है। ऐसे ही फोटो को एडिट करने के लिए, वीडियो को एडिट करने के लिए एक दूसरा सॉफ्टवेयर बना है। ये जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ लेक्चर, जिससे आप देख पा रहे हो, इसके लिए एक अलग सॉफ्टवेयर बना है। तो सॉफ्टवेयर को हम ऐसे समझेंगे कि सॉफ्टवेयर जो है प्रोग्राम का एक समूह है।
जो किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए तैयार किया जाता है। सॉफ्टवेयर कंप्यूटर बाबा को बताता है कि बाबा तुमको ये काम करना है, ऐसे काम करना है, ठीक। तो सॉफ्टवेयर को हम क्या बोलेंगे? आत्मा बोलेंगे कि ये जो है हमारा कंप्यूटर का आत्मा है। अगर हार्डवेयर इंजन है तो सॉफ्टवेयर उसका ईंधन है, बिना पेट्रोल के हार्डवेयर नहीं चलेगा। तो सॉफ्टवेयर बोले तो पेट्रोल, बोले तो आत्मा, ठीक। अब कुछ सॉफ्टवेयर आप पहले से सुने होंगे, ये देखो स्क्रीन पे आपको सॉफ्टवेयर दिख रहा है, अलग अलग ये सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं, ये सारे सॉफ्टवेयर्स हैं। आपके मोबाइल में जो ऐप है, जिसको आप ऐप बोलते हैं, ये हमारा क्या है, ये हमारा सॉफ्टवेयर होता है। मोबाइल का सॉफ्टवेयर ऐप कहलाता है और कंप्यूटर में जो है वो सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर बोलते हैं उसको सीधा सीधा, ठीक। तो हार्डवेयर हम समझ लिए, हम सॉफ्टवेयर समझ लिए। अब आगे देखते हैं डाटा, जो तीसरा घटक है। तो डाटा बोले तो कंप्यूटर की दुनिया में जो भी चीजें उपलब्ध हैं, जो भी नाम आप जानते हो, फलों के नाम, मेरा नाम, आपका नाम, मेरे चैनल का नाम, ये स्क्रीन पे जो दिख रहा है आपको, ये सब डाटा है। डाटा मतलब सूचनाओं का अव्यवस्थित संकलन। सूचना बोले तो तथ्य, तथ्यों का अव्यवस्थित संकलन है, वर्गीकृत नहीं है। ये सब डाटा है जो हमारे काम के नहीं होते। कुछ डाटा हमारे काम के हो सकते हैं, तो जो डाटा हमारे काम के होंगे उनको हम सूचना बोलेंगे। आगे देखते हैं कि क्या होता है ये। तो हम अपने आसपास के पर्यावरण से जो भी आंकड़े इकट्ठा करते हैं डाटा कहलाता है। सामान्यतः ऐसा समझो, फलों की गिनती, व्यक्ति, वस्तु का नाम, प्राप्तांक, ये सब डाटा हो गए। डाटा भैया बहुत सारे प्रकार के हो सकते हैं। इस सब में यहाँ पे दिख रहा है डाटा का प्रकार, इस सब में कुछ प्रकार महत्वपूर्ण है जो one day exam में पूछा गया है। तो हम देखेंगे किसको क्या बोलते हैं। संख्यात्मक डाटा को बोलते हैं न्यूमेरिक डाटा, ठीक है, न्यूमेरिक डाटा। न्यूमेरिक बोले तो हमारे पास क्या होगा, नंबर जीरो से लेके नौ तक का इस्तेमाल करेंगे तो यह डाटा ऐसे लिखेंगे तो संख्यात्मक डाटा कहलाएगा। अल्फाबेटिक डाटा मतलब वर्णात्मक, इसको क्या बोलेंगे, वर्णात्मक। आप अंग्रेजी और हिंदी दोनों नाम याद रखोगे। वर्णात्मक बोले तो ए से लेके जेड तक हम लिखेंगे, इसका प्रयोग करेंगे तो उसको बोलेंगे वर्णात्मक डाटा। चिन्हात्मक डाटा या अल्फा न्यूमेरिक डाटा, ठीक, alpha numeric data, alpha numeric data आपसे पूछा जाएगा। चिन्हात्मक डाटा मतलब हो गया केवल चिन्ह, मतलब चिन्हात्मक डाटा में हमने at the rate, hash, comma, dot ये सब इस्तेमाल किए, तो विशेष चिन्हों का इस्तेमाल किए तो उसको बोलेंगे चिन्हात्मक डाटा। और अल्फा न्यूमेरिक डाटा इससे अलग है। अल्फा न्यूमेरिक डाटा क्वेश्चन में आया है पहले, तो हम इसको जानते हैं ये है क्या। अल्फाबेट, अल्फाबेट मतलब ए से लेके जेड, नंबर न्यूमेरिक मतलब नंबर जीरो से लेके नौ, और साथ ही साथ विशेष चिन्ह, ये तीनों शामिल होंगे तो उस डाटा को हम बोलेंगे अल्फा न्यूमेरिक डाटा। अब देखो भैया पेपर में क्वेश्चन कैसा आएगा, देखो ए बी सी ई, उसके बाद आएगा A B at the rate nine, टू थ्री फोर फाइव, उसके बाद आएगा सेवन फोर ए बी, इनमें से कौन अल्फा न्यूमेरिक डाटा है? तो ये जो ऑप्शन बी दिख रहा है ये अल्फा न्यूमेरिक डाटा है, ठीक है। अब देखो वीडियो डाटा पता है आपको जो चलचित्र के रूप में होगा, ऑडियो डाटा जो ध्वनि के रूप में होगा, ग्राफिक डाटा जो हमारा जो है टेबल वगैरह जो फॉर्म आता है ये सब ग्राफिक डाटा हो जाएगा। एनिमेशन डाटा आप छोटा भीम देखे वो डोरेमोन, वो एनिमेशन डाटा है जहाँ पे हम कार्टून वगैरह बना देते हैं उसको दिखाते हैं, तो वो एनिमेशन और वीडियो दोनों डाटा का सम्मिलित रूप है, ठीक। तो डाटा के इतने प्रकार हो सकते हैं। हमारे लिए जरूरी कौन सा था? हमारे लिए सबसे जरूरी था अल्फा न्यूमेरिक डाटा। चलो अगला भाग है सूचना और डाटा प्रोसेसिंग। देखो डाटा हमारे पास हो गया कोई भी तथ्य, कुछ भी दुनिया में है वो सब डाटा है। अब उसमें से जो हमारे काम का है वो सूचना कहलाएगा, ठीक है। हमारे काम का कैसे बात करें हम, तो जैसे हमारे पास किताब है उसमें 500 पेज है, हम उसको ढंग से पढ़े और उसको 200 पेज में हमने नोट बना लिया, तो ये किताब के जो सारे पेज हो गए जिसमें बहुत सारे बकवास भी लिखा हुआ है, टेबल बना हुआ है, राइटर के बारे में लिखा हुआ है, राइटर की फैमिली के बारे में लिखा हुआ है, तो ये सब हमारा क्या कहलाएगा, डाटा कहलाएगा, ठीक है। और इसमें से जो हम नोट बनाए जो हमारे काम का है उसको हम बोलेंगे सूचना। तो डाटा को उपयोगिता के आधार पर विश्लेषण और संकलन के बाद प्राप्त तथ्यों को सूचना कहते हैं, ठीक है। तो सूचना जो है वो क्या है, व्यवस्थित होता है, डाटा अव्यवस्थित होता है। सूचना उपयोगकर्ता के हिसाब से व्यवस्थित किया जाता है। जैसे मान लो कि कोई लड़का है, अब में से बहुत सारे लोग हमारे दोस्त हैं, अब उनमें क्या हो गया कि किसी एक की फैमिली में जो है कोई अशुभ घटना घट गई। अब उससे क्या होगा कि वो घटना उसके लिए सूचना है, उसके लिए वह महत्वपूर्ण है, महत्व रखता है, लेकिन बाकी सारे दुनिया के लोगों के लिए वह एक डाटा है, उसका कोई अर्थ नहीं है। तो जो सूचना होता है वो उपयोगकर्ता के हिसाब से क्या होता है, व्यवस्थित और संकलित होता है, ठीक। तो सूचना आपको समझ में आ गया कि सूचना क्या है। अब जो कंप्यूटर भाई साहब हैं वो क्या करते हैं, डाटा को सूचना में परिवर्तित कर देते हैं। तो ये जो प्रक्रिया है इसको बोला जाता है डाटा प्रोसेसिंग। डाटा को सूचना में परिवर्तित करने की प्रक्रिया, इसको हम डाटा प्रोसेसिंग बोलेंगे, ठीक है। अब अगला एक शब्दावली है इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग। तो जिसमें इलेक्ट्रॉनिक विधि से डाटा का विश्लेषण हो रहा है, प्रोग्राम के द्वारा हो रहा है, सॉफ्टवेयर के द्वारा हो रहा है। हमें 50 फोटो डाल दिए, कंप्यूटर बाबा को बोले कि भैया इसमें से जो जो फोटो में कार दिख रहा है उसको अलग कर दो, कंप्यूटर उसको फटाफट अलग कर दिया। तो ये हो गया डाटा से सूचना में परिवर्तन, कंप्यूटर ने किया, तो ये कहलाएगा इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग। हमने तीनों के तीनों जो है घटक पढ़ लिए। हमने पढ़ा हार्डवेयर क्या है, भौतिक भाग, कंप्यूटर का शरीर। हमने पढ़ा सॉफ्टवेयर क्या है, आत्मा है। डाटा क्या है, जहां पे आत्मा भटकेगा पूरा, जिसके साथ काम करेगा वो कहलाता है डाटा, ठीक है।
चलो कंप्यूटर की विशेषताएं, ये आप सबको पहले से पता होगा कि कंप्यूटर की क्या विशेषताएं। हमारा जो मोबाइल है वो भी एक कंप्यूटर है, तो कंप्यूटर भैया बहुत तेजी से कार्य करता है, तो गति उसकी विशेषता है। स्वचालित है, एक बार बता दिए क्या सब काम करना है वो खुद से करते रहता है। त्रुटि रहित कार्य करता है, जो काम करेगा कंप्यूटर, जो गिनती गिनेगा, जो भी कार्य करेगा एकदम सही करेगा। कंप्यूटर के पास भंडारण क्षमता है, जो भी काम हो रहा है उसको हम सेव करके रख लिए, फोटो, वीडियो, ऑडियो, ये आप वीडियो भी डाउनलोड करके सेव करके रख सकते हो दोबारा देखने के लिए। विशाल भंडारण क्षमता है उसके पास, अस्थाई है, परमानेंट है और विशाल है, जितना चाहे डाटा हम भंडारित करके रख लेंगे भविष्य में यूज करने के लिए। निर्णय लेने की क्षमता है कंप्यूटर के पास। आजकल हम आगे एक शब्द पढ़ेंगे जिसको बोलते हैं कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ठीक है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता बोले तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जब हम देखेंगे कंप्यूटर बोलेगा इंसानों से कि बेटा तुम निकल लो अब मंगल ग्रह पे, धरती हमारे लिए खाली कर दो, तो उस वाले जो स्थिति को हम बोलेंगे कृत्रिम बुद्धिमत्ता। ये एक शब्दावली है, आजकल फैशन में चल रहा है, इसको अपन आगे पढ़ेंगे। स्फूर्ति, कंप्यूटर काफी तेज काम करता है तो यह है स्फूर्ति। गोपनीयता, डाटा सुरक्षा। पहले जो हम पोथा बना बना के कपड़े में लपेट के फाइल रखते थे, अब क्या कर देते हैं, कंप्यूटर में टाइप कर दिए, पासवर्ड डाल के छोड़ दिए, तो डाटा उससे सुरक्षित भी रहता है। लेकिन डाटा सुरक्षा एक ऐसा शब्द है जो कंप्यूटर की विशेषता भी है और कंप्यूटर की खामी भी है। हैकर द्वारा डाटा को हैक कर लिया जाता है, तो डाटा सुरक्षा जो है कंप्यूटर की कमियों में भी आता है और विशेषता में भी आता है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे हम। क्वेश्चन पूछा गया है पेपर में कि इनमें से कौन सी विशेषता है जो कंप्यूटर की कमियों में भी शामिल है, तो वो भैया है डाटा सुरक्षा। कागज के प्रयोग में कमी, आजकल कंप्यूटर आने से क्या हो रहा है कि लिखाई पढ़ाई हम सारा जो है ऑनलाइन कर रहे हैं, और कितना ऑनलाइन कर रहे हैं हमको ही पता है, आपको ही पता है, है ना। तो थोड़ा ढंग से पढ़ाई किया करो। चलिए अब हम चलते हैं अब कंप्यूटर की सीमाएं। जो कंप्यूटर भैया बुद्धिहीन है, क्यों बुद्धिहीन है? कि जितना हमने बोल दिया उतना ही काम करेगा, खुद का दिमाग नहीं लगाएगा। खर्चीला है, लेकिन खर्चीला अब सीमा नहीं रहा, दुनिया में बहुत पैसे वाले हैं भैया जी, ठीक। वायरस का खतरा होता है, अभी बताया कि डाटा सुरक्षा जो है वो विशेषता भी है और कमियां भी है। कंप्यूटर केवल विद्युत ऊर्जा पर निर्भर है, ओनली विद्युत ऊर्जा पर निर्भर होगा कंप्यूटर, मतलब और किसी ऊर्जा से कंप्यूटर नहीं चलेगा, उसको विद्युत ऊर्जा में बदलना पड़ेगा। डाटा सुरक्षा अभी हम देख लिए। ई कचरे का उत्पादन, ई मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक कचरा, ई बोले तो इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कचरे का उत्पादन। कंप्यूटर जो है आप देखे होंगे, मान लो एक उदाहरण बता रहे हैं, हमारे बेंगलुरु में चालीस हजार जो है कंपनियां हैं, एक शहर के बात की, क्लासेस में भी मैं ये उदाहरण बताते रहता हूँ हमेशा। अब वहाँ पे एक कंपनी में तीन सौ कंप्यूटर है औसतन। अब हर तीन साल में कंप्यूटर हार्डवेयर बदलना पड़ता है, सॉफ्टवेयर बदलना पड़ता है। अब भी अगले साल, इसी साल फाइव जी आ गया इंदौर में, तो मेरे मोबाइल में चल रहा है, आप अपडेट करके देखो। अब जिन लोगों के पास फाइव जी नहीं होगा, अगले साल तक सबको मोबाइल बदलने पड़ेंगे। पुराना मोबाइल हो गया डब्बा, सबको अपडेटेड चाहिए ना, तो उससे क्या होगा, पुराने मोबाइल का जो कचरा बना उसको हमने बोला ई कचरा।
तो कंप्यूटर के द्वारा ई कचरा फैलाया जाता है, तो ई कचरे का उत्पादन करता है, ये भी कंप्यूटर की सीमाएं हो गई। क्लियर। अब कंप्यूटर के अनुप्रयोग, तो देखो अनुप्रयोग one day exam के लिए हमें पढ़ना नहीं है। ऐसा समझ लो कि बच्चों के डायपर बनाने से लेकर के अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी तक सब जगह कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब कोई ये पूछे कमेंट में भैया डायपर कैसे बनाएंगे कंप्यूटर से, तो जो डिजाइनिंग होता है ना, सामग्री का जो चयन हम करते हैं वो सारा कंप्यूटर के द्वारा किया जाता है। इंसान जो है अब ये काम नहीं करता है, ठीक। कंप्यूटर के पास इंसानों से ज़्यादा दिमाग है, तो वही इन चीज़ों का जो है पूरा डिजाइनिंग, सामग्री का चयन वगैरह करता है। सामान्य उपयोग क्या है? डाटा प्रोसेसिंग, डाटा को मैनेज करना, संचार, जैसे हम वीडियो वगैरह देखते हैं, मैसेज वगैरह करते हैं, संचार, सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं, ऑनलाइन एजुकेशन आप जो देख रहे हैं, मल्टीमीडिया ऑडियो वीडियो का जो चलन है, वैज्ञानिक अनुसंधान में कंप्यूटर का काम है, बैंकों में काम है, चिकित्सा में काम है। ये जो ऐसे मशीन पे आप देख रहे हैं स्क्रीन पे जो हमारा हार्ट रेट दिखाता है, ठीक, EEG, ECG, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में काम है। तो ये सब हमें one day exam के लिए नहीं पढ़ना है। हम लोग जो सबसे ज़्यादा कंप्यूटर का यूज करते हैं वो है भैया मनोरंजन। दिन भर बैठ के जो है हम रील स्लाइड करते रहते हैं, है ना। कम किताब छापने में कंप्यूटर का काम है, ई प्रशासन में कंप्यूटर का काम है, ठीक। सरकार जो है ऐप जारी करती है, आप ऐप डाउनलोड करो, सरकारी ऑफिसर से बातचीत करो, उनको अपने सुझाव दो। तो ऐसा समझो कि सारी जगह हमारे मानव जीवन से जुड़े हुए सभी क्षेत्रों में कंप्यूटर का कार्य होता है। तो अब हम चलते हैं, अभी तक हमने बहुत कम पढ़ा है कि कंप्यूटर है क्या, कंप्यूटर में क्या तीन चीजें होती है मेन मेन। अब हम इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे, पहले तथ्य देख लेते हैं। तो कंप्यूटर का घटक जो भी है, जो हमारे कंप्यूटर में है, वो क्या सब होगा? या तो हार्डवेयर होगा या सॉफ्टवेयर होगा, ठीक। भारत का पहला कंप्यूटर जो स्थापित किया गया था वो था भारतीय सांख्यिकी संस्थान कलकत्ता में, कोलकाता में, और इसका अंग्रेजी नाम भी जान लो, इंडियन स्टेटिकल इंस्टीट्यूट। ये आईएसआई इसको बोलते हैं। आईएसआई आतंकवादी संगठन नहीं है ना, क्या है ये? इंडियन स्टेटिकल इंस्टीट्यूट कोलकाता में, यहाँ पे पहला कंप्यूटर लगाया गया था। देश का प्रथम कंप्यूटर साक्षर जिला है जहाँ पे सारे लोग कंप्यूटर के बारे में जानते हैं, तो ये है मल्लपुरम, और ये कहाँ पे है? केरल में है। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है 2 दिसंबर को। कंप्यूटर तथा इंटरनेट का प्रयोग करने वाला तथा इससे वंचित लोगों के बीच का अंतर कहलाता है डिजिटल डिवाइड। डिजिटल डिवाइड मतलब कुछ लोग डिजिटली बहुत सारा जान, बहुत ज़्यादा जानकार होते हैं, उनके पास बहुत सारे डिजिटल इक्विपमेंट होते हैं, मशीनें होती हैं, और कुछ लोगों के पास खाने के अभी ढंग के पैसे नहीं है, तो वो इतने हाई कॉन्फ़िगरेशन वाले, उच्च क्षमता वाले कंप्यूटर खरीद नहीं सकते, मोबाइल तक जो एफर्ट नहीं कर सकते। तो फिर इनके बीच का जो अंतर है, जैसे अमीरी और गरीबी का अंतर होता है पैसे में, वैसे ही जो है हमारा डिजिटल साक्षरता में जो अंतर है उसको बोलते हैं डिजिटल डिवाइड।
अब कुछ क्वेश्चंस पे चलते हैं, संभावित प्रश्न, और इसका आंसर जो है आखिरी में हम बताते चले जाएंगे। आप एक बार खुद से पढ़िए और मुझे उम्मीद है कि आप सभी क्वेश्चन का आंसर खुद से दे पाएंगे। ये सारे के सारे क्वेश्चन one day exam में पूछे गए, जितना हमने बेसिक पढ़ा उसी पर आधारित है। तो कंप्यूटर है क्या? आंकड़ों के भंडारण वाली एक सक्षम युक्ति, आंकड़ों के विश्लेषण करने में सक्षम, पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने में सक्षम है, कभी-कभी वायरस द्वारा संक्रमित हो जाता है। एकदम भैया चारों बातें सही हैं, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? उत्तर डी। कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? इनपुट देते हैं कंप्यूटर को, हम कीबोर्ड माउस चलाते हैं, इनपुट देते हैं। प्रोसेसिंग करता है, कंप्यूटर में कुछ कुछ काम खुद से होते रहता है। आउटपुट भी कंप्यूटर देता है। अंडरस्टैंडिंग है, कंप्यूटर समझेगा कैसे? वो लाल बुझक्कर है नहीं, उसको हमें बुझाना पड़ता है कंप्यूटर को, भैया कि तुम्हें ये काम करना है, तो कंप्यूटर जो है अंडरस्टैंडिंग नहीं करता है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसका डी। अगला है वह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डाटा को स्वीकार कर सकती है, डाटा प्रोसेस करती है, आउटपुट उत्पन्न करती है। मुझे लगता है इतने से ही आप समझ गए होंगे कि क्या है, तो वो उपकरण है कंप्यूटर, ऑप्शन बी। अगला है डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ है, हम बार बार पढ़े डाटा प्रोसेसिंग पूछा गया है, डाटा को उपयोगी बनाना, डाटा को सजाना, डाटा संग्रह नहीं, सजाते हो जाते नहीं है डाटा को, हम उपयोगी बनाते हैं, काम के लायक बनाते हैं, तो यह है डाटा को उपयोगी बनाना, ऑप्शन नंबर सी। चिन्हात्मक डाटा में प्रयोग किया जाता है, देखो अल्फा न्यूमेरिक बात की, alpha numeric data, alpha numeric में क्या होगा? अंक होगा, अक्षर होगा, चिन्ह होगा, सब होगा, तो भैया जी सभी होंगे अल्फा न्यूमेरिक में। इसका हिंदी और अंग्रेजी नाम थोड़ा सा अलग आपको महसूस हो सकता है, ठीक है, लेकिन अल्फा न्यूमेरिक आप याद रखिएगा क्योंकि पेपर में अल्फा न्यूमेरिक आएगा। कंप्यूटर साक्षरता का क्या मतलब है कि कंप्यूटर साक्षर किसको बोलेंगे? कंप्यूटर प्रोग्राम लिखना नहीं, इतना तो सॉफ्टवेयर डेवलपर नहीं बनना है हमको। कंप्यूटर की त्रुटि सुधारना ये भी नहीं करेंगे हम, केवल कंप्यूटर साक्षर है। कंप्यूटर की कार्य क्षमता की जानकारी रखना, कंप्यूटर की कार्य प्रणाली जानना नहीं, हम ये जान सकते हैं कंप्यूटर क्या सब काम कर सकता है, बेसिक जानकारी हमारे पास है। तो ये सब जो हम जानेंगे कि कंप्यूटर क्या कार्य कर सकता है, थोड़ा बहुत जानकारी है, तो ये है हमारा कार्य क्षमता की जानकारी रखना, ऑप्शन सी। कंप्यूटर की कार्य प्रणाली जानने का मतलब होता है कंप्यूटर अंदर से कैसे काम करता है, हमारे बस का नहीं है और हमें जानने की जरूरत नहीं है, हमें केवल कंप्यूटर चलाना है और क्या सब काम कर लेता है ऊपर ऊपर ये जानना है, उसको बोलेंगे कंप्यूटर साक्षर। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा सी। कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है, किसको इंफॉर्मेशन में बदलता है? इंफॉर्मेशन मतलब क्या हो गया? सूचना। तो जब कंप्यूटर प्रोसेस करता है तो डाटा को बदलता है सूचना में, है ना, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। CAD, ये एक नया शब्दावली आया जो हम अभी अंदर नहीं डिस्कस किए हैं पहले। तो CAD का मतलब हो जाएगा क्या? Computer aided design. ये लोग इंजीनियरिंग में करते हैं, जो हम डिजाइन वगैरह घर का, बिल्डिंग का, गाड़ियों का तैयार करते हैं ना, तो उसके लिए जो सॉफ्टवेयर आता है उसको बोलते हैं कंप्यूटर एडेड डिजाइन, कंप्यूटर के द्वारा डिजाइन करना।
डिजिटल कंप्यूटर विकसित किया गया रूस द्वारा, ब्रिटेन द्वारा, यूएसए द्वारा, जापान द्वारा। तो इसमें सबसे विकसित देश जो था जो डिजिटल कंप्यूटर में काम किया वो थे हमारे भैया यूएसए, ऑप्शन नंबर सी। अंदाजा ही लगा सकते थे आप इसको, और बहुत आसानी से अंदाजा लगा सकते थे। वो आदमी जो कंप्यूटर का जनक समझा जाता है तो बाबा चार्ल्स बेबेज, इसको बोलते हैं अपन कंप्यूटर का जनक, फादर ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। देखो फादर बोलो, जनक बोलो, पितामह बोलो, कंप्यूटर में ऐसी भाषा इस्तेमाल होगा तीनों एक ही होंगे। आदमियों में फादर और पितामह अलग अलग हो जाता है, लेकिन कंप्यूटर में फादर भी यही है, कंप्यूटर का पितामह भी यही है, कंफ्यूजियाना नहीं। आईबीएम है, आईबीएम क्या है? आईबीएम जो है एक कंप्यूटर कंपनी है, है ना। इसका फुल फॉर्म भी पूछा गया पेपर में, international international business machine, international business machine. इसका फुल फॉर्म भी कभी कभी PSC में, MPPSC में तो पूछ दिया है। तो क्या है, एक कंपनी है, कंप्यूटर, कंप्यूटर हार्डवेयर या फिर जो है हमारा जो है सुपर कंप्यूटर, ये सब बनाती है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, भारत में सिलिकॉन वैली क्या है? देखो सिलिकॉन वैली अमेरिका का एक शहर है जो कंप्यूटर के लिए विश्व विख्यात है। तो भारत में ऐसा कौन सा शहर है जो कंप्यूटर के लिए विख्यात है? तो भैया वो है बेंगलुरु। तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी। आधुनिक कंप्यूटरों का लघु रूपन संभव हो गया, मतलब आधुनिक कंप्यूटर छोटा हो गया, बहुत छोटा। तो आधुनिक कंप्यूटर में हम किसका उपयोग किए जो छोटा हो गया? आईसी का उपयोग किए, इंटीग्रेटेड सर्किट। आगे हम पढ़ेंगे इसके बारे में कंप्यूटर के विकास में। अभी तो फिलहाल ये आप रट्टा मार लीजिए, आईसी दिखता कैसा है, क्या होता है, ये सब हम आगे देखने वाले हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी, पहला कंप्यूटर बनाया था, तो हम जान चुके हैं पहला कंप्यूटर कौन बनाया था, तो चार्ल्स बैबेज, बाबा चार्ल्स बैबेज। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 2 दिसंबर को, हम अभी डिस्कस किए थे, पढ़े थे। तो ये हमारा क्वेश्चन रहा। आज हमने बिल्कुल बेसिक देखा है, हमने कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किया है। अब धीरे धीरे ये कंप्यूटर का जो हमारी यात्रा है ये आगे बढ़ाते जाएंगे। कोशिश करेंगे हम हर दूसरे दिन कंप्यूटर के वीडियोज डाल दें। यदि आप लोग का सपोर्ट रहा तो सारे वीडियोज और पूरे क्वेश्चंस हम फ्री ऑफ कॉस्ट डाल देंगे। बस आप लोग हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, लोगों तक हमारी बातें पहुंचाइए। तो मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।